हेलो दोस्तों, welcome to SAFALTA MANTRA. UP TET special classes में एक बार फिर से आप सभी लोगों का स्वागत है। आज मैं आप सबके लिए संस्कृत का इम्पोर्टेंट प्रैक्टिस सेट लेकर आया हूँ, जो कि हंड्रेड क्वेश्चंस की एक सीरीज चल रही थी, जिसमें मैं आपके पिछले वर्षों में यूपी टेट के पूछे गए हंड्रेड क्वेश्चंस को डिस्कस कर रहा था। इसके मैंने आपके फिफ्टी क्वेश्चंस कंप्लीट करवा दिए थे तीन पार्ट में, और आगे के जो बचे हुए क्वेश्चंस थे उनको मैंने कहा था कि जल्दी आप लोगों के लिए लेकर आऊँगा। तो दोस्तों आज ये आज आपका पार्ट फोर है, जिसमें मैंने आगे के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लिए हुए हैं, जो कि यूपी टेट एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं। इन सभी क्वेश्चंस को अच्छे से एक एक क्वेश्चन को देखते रहिए, और पिछले जो पार्ट आपने ना देखे हों उनके भी लिंक डिस्क्रिप्शन में दिए हुए हैं, वहाँ से जाके आप लोग वो पार्ट भी देख लें, क्योंकि ये संस्कृत के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और यही क्वेश्चन रिपीट होते रहते हैं हर बार। तो इन क्वेश्चंस को अगर आप लोग अच्छे से तैयार कर लेंगे तो लगभग आपके पंद्रह नंबर तैयार हो जाएंगे इन सौ क्वेश्चंस में से। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो यहाँ लगे रेड कलर के बटन को प्रेस करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, उसके पास में लगे हुए बेल आइकन को प्रेस कर दें। तो दोस्तों पहला क्वेश्चन है, यानी कि इक्यावन नंबर क्वेश्चन है, यहाँ से हम लोग देखेंगे। नारिकेल फल सम्मितम वचः किस कवि के बारे में कहा गया है? महाकवि बाण, कालिदास, भास या फिर भारवि। तो दोस्तों इसका डी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, ये भारव के लिए कहा गया है। इन्होंने बहुत ही महत्वपूर्ण ग्रंथ की रचना की जिसका नाम है किरातार्जुनीयम। इससे भी लगभग दो नंबर के क्वेश्चन जरूर आपके संस्कृत साहित्य के अंतर्गत पूछे जाते हैं। तो दोस्तों इसका आपका डी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। आप बढ़ते हैं सेकंड नंबर क्वेश्चन पर। कादम्बरी में वर्णित होगा, यहाँ पर क्या है? कादम्बरी में वर्णित सुख पूर्व जन्म में था, यानी कि सुख जो थे कादम्बरी में वर्णित वो कौन था पूर्व जन्म में, या फिर ये क्वेश्चन दूसरी तरह से पूछ दिया जाता है कि सुख का दूसरा नाम क्या था? शूद्रक, वैशपायन, तारपीड़ या फिर चंद्रपीड़। तो दोस्तों सुख का दूसरा नाम या पूर्व जन्म में जो था वो था वैशपायन। इसका बी नंबर ऑप्शन आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, वैशपायन उनका नाम था। और ये कादम्बरी भी इम्पोर्टेंट ग्रंथ है, इसकी रचना की थी बाणभट्ट ने। ये भी पूछ दिया जाता है कि कादम्बरी ग्रंथ की रचना किसने की थी, तो ये की थी बाणभट्ट ने रचना की थी। आप लोग याद कर लीजिए, जो जो मैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको बताए दे रहा हूँ इन क्वेश्चंस को आप लोग जरूर पढ़ लीजिए और नोट भी करते रहिए। अब जैसे कादम्बरी ग्रंथ की रचना किसने की थी मैंने बताई, आप लोग नोट कर लीजिए। ऊपर अभी बताया था भारव, भारव ने कौन से ग्रंथ की रचना की है, इन्होंने की है किरातार्जुनीयम की। ये देखिए क्वेश्चन आ गया किरातार्जुनीयम से। क्या है किरातार्जुनीयम में कितने सर्ग हैं, बीस, अठारह, उन्नीस या फिर इक्कीस। तो दोस्तों किरातार्जुनीयम में टोटल जो सर्ग हैं वो अठारह हैं। इसका बी नंबर ऑप्शन आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। और इसमें अर्जुन और किरात यानी कि ये शंकर जी का एक रूप थे, इनके युद्ध की घटना को दर्शाया गया है और मुख्यतः ये वीर रस पर आधारित ग्रंथ है।
किरातार्जुनीयम। और ये भारव के द्वारा लिखा हुआ ग्रंथ है, बहुत ही महत्वपूर्ण ग्रंथ है, इससे एक दो नंबर के क्वेश्चन जरूर आ जाते हैं। अगला फोर्थ नंबर क्वेश्चन है, चोर भयम में कौन सा समास है? यहाँ भय होगा, चोर भयम में कौन सा समास है? तृतीया तत्पुरुष, द्वितीया तत्पुरुष, पंचमी तत्पुरुष या फिर षष्ठी तत्पुरुष। तो दोस्तों चोर भयम लिखा हुआ है, क्या हो गया? चोर से भय, तो से कौन सी पंचमी व्यक्ति में आएगा, क्योंकि से अलग होने के लिए आ रहा है, ना कि से किसी से मिलने के लिए। तो ये पंचमी व्यक्ति में आएगा से, तो चोर से भय यानी कि सी नंबर ऑप्शन आपका सही हो जाएगा, पंचमी तत्पुरुष, क्योंकि तृतीया, द्वितीया, पंचमी, षष्ठी इनमें से आपको बताना कौन सा होगा, तत्पुरुष तो सब में दिया ही हुआ है, तो इसका आपका सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। समास विग्रह जब भी आपसे आएगा तो सबसे पहले आपको ये चेक करना है कि इसका विग्रह क्या हो रहा है और उसका हिंदी अर्थ क्या बन रहा है। हिंदी अर्थ उसका जो भी बनेगा उसी हिसाब से आप लोग आसानी से पता लगा लेंगे कि कौन से कारक से संबंधित है, कौन सा इसमें समास होगा। तो सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। आप बढ़ते हैं फाइव नंबर क्वेश्चन पर। तथेति का संधि विच्छेद है, तत् प्लस इति, ता प्लस एति, तथा प्लस इति या फिर तथा प्लस इत। तो दोस्तों इसमें देखिए आपको साफ साफ दिख रहा होगा, तत् प्लस इत हो नहीं सकता है, ता प्लस एति भी गलत है, तथा प्लस इत भी गलत है, क्योंकि इत दिया हुआ है। पहले आप शब्द पढ़िए, फिर इसका जब आप चारों ऑप्शन देखेंगे आपको खुद पता लग जाएगा कौन सा ऑप्शन सुइटेबल बैठ रहा है इस पर। तो इसका आपका सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, तथा प्लस इत, तथेति। इसी प्रकार से आता है तथैव आ जाता है, ये भी इसी प्रकार से, लेकिन उसमें अ की मात्रा लगती है। अब बढ़ते हैं सिक्स नंबर क्वेश्चन पर, निम्न में से कौन सा कथन असत्य है? तो इसमें आपको असत्य कथन ढूंढना है। अभिज्ञान शाकुंतलम नाटक में सात अंक हैं। शाकुंतलम की कथा महाभारत के आदि पर्व में वर्णित है। कालिदास वैधर्मी वैधर्मी शैली के कवि हैं, या फिर मालविकाग्निमित्रम नाटक में सात अंक हैं। तो दोस्तों ये देखिए ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही है, बी नंबर ऑप्शन भी सही है, सी नंबर ऑप्शन भी सही है, डी नंबर ऑप्शन गलत है, क्योंकि मालविकाग्निमित्रम जो रचना है पाँच अंक हैं, सात नहीं है, टोटल पाँच अंक हैं, और ये इनके द्वारा लिखा गया एक नाटक है, और लेकिन इसमें पाँच अंक हैं, इसमें सात दे दिए गए, यही गलत हो गया। और इससे आपके देखिए कितने क्वेश्चन बन गए। अभिज्ञान शाकुंतलम में कितने अंक हैं? सात अंक हैं, ये सही है। कालिदास से पूछा जाता है किस शैली के कवि हैं, तो ये वैधर्मी शैली के कवि हैं। शाकुंतलम की कथा महाभारत के किस पर्व में लिखी है? तो दोस्तों ये आदि पर्व में वर्णित है। इसका इसका आपका डी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। मालविकाग्निमित्रम में कितने? पाँच अंक हो गए। जल्दी दोस्तों आपके लिए मैं एक संस्कृत साहित्य का एक पार्ट लेकर आऊँगा, जिसमें आप लोगों को संस्कृत साहित्य से संबंधित सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस एमसीक्यू के रूप में मिल जाएंगे, और ये क्वेश्चन आप लोगों को याद करने होते हैं, इस प्रकार के आते हैं। अगला सेवन नंबर क्वेश्चन है, महाभारत को कहा जाता है जय संहिता, आदिकाल, सैप्तिक संहिता या फिर अरण्य संहिता। तो दोस्तों महाभारत को जय संहिता के नाम से जाना जाता है। क्या है जय संहिता? क्या ना, किसका नाम है? महाभारत का दूसरा नाम है। इसका आपका ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। इसके बाद बढ़ते हैं एट्थ नंबर क्वेश्चन में, संस्कृत में दस हजार होगा युतम, सहस्त्रम, लक्षम या फिर आयुतम। तो दोस्तों संस्कृत में दस हजार को आयुतम कहा जाता है। इसका बी नंबर, इसका आपका डी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। आयुतम क्या होता है? दस हजार को आयुतम कहा जाता है संस्कृत में। डी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा आपका। इस तरह के क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं। वैसे मेनली आपकी एक से सौ तक की गिनती आती है, लेकिन कभी-कभी कुछ भरोसा नहीं, कभी बाहर भी पूछ देते हैं, इसलिए आपको एक हज़ार, दो हज़ार, दस हज़ार, एक लाख, दस लाख इनकी गिनती आवश्यक होती है आना। और एक से सौ तक की गिनती पर मैं एक पूरा पार्ट बना चुका हूँ, अगर आपने ना देखा हो ट्रिक के साथ तो उसे देख के आप लोग अपनी संस्कृत की गिनती की तैयारी कर सकते हैं। और दोस्तों साथ ही साथ आप लोगों को बताना लच्छम किसे कहा जाता है, इसका आपका सी नंबर ऑप्शन का आंसर देना है। लच्छम को हिंदी में क्या कहा जाता है, किसके लिए प्रयुक्त होता है लच्छम। अपने आंसर जरूर दे दें अधिक से अधिक संख्या में। अब बढ़ते हैं नाइन नंबर क्वेश्चन पर। कालिदास का आश्रयदाता राजा कौन थे? चंद्रगुप्त, विक्रमादित्य, पुष्यमित्र, अशोक या फिर स्कंदगुप्त। तो दोस्तों इसका आपका ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। चंद्रगुप्त विक्रमादित्य जो थे ये कालिदास के आश्रयदाता राजा थे। इस तरह से भी क्वेश्चन पूछ दिया जाता है, कालिदास किस काल के कवि थे, किस राजा के समय के, तो ये चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के समय के कवि थे। ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। अब बढ़ते हैं टेन नंबर क्वेश्चन पर। रिक्तः सर्वो भवति ही लघु पूर्णता गौरवाय प्रस्तुत सूक्त किस ग्रंथ से ली गई है? ऋतुसंहार, मेघदूतम, रघुवंशम या फिर अभिज्ञान शाकुंतलम। तो दोस्तों ये जो कृति है ये मेघदूतम से ली गई, इसका बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। और दोस्तों साथ ही साथ एक क्वेश्चन का आंसर आपको और देना है कि मेघदूतम किसकी रचना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट रचना है और कई बार मैं आपको बता चुका हूँ। इसी तरह की रचनाएं पूछ दी जाती हैं, आप लोग कंफ्यूज हो जाते हैं फिर। तो दोस्तों इसका आंसर आप लोगों को कमेंट बॉक्स में देना। आप बढ़ते हैं इलेवन नंबर क्वेश्चन पर। उत्तर रामचरितम के तृतीय अंक में कुल कितने श्लोक हैं? छियालीस, बयालीस, अड़तालीस या फिर अड़तीस। तो दोस्तों इसका आपका सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। कुल अड़तालीस श्लोक हैं, कितने? फोर्टी एट। उत्तर रामचरित के तृतीय अंक में कितने, किस, कौन से अंक में? तृतीय अंक में कितने? कुल अड़तालीस श्लोक हैं। और दोस्तों साथ ही साथ उत्तर रामचरित में कुल सात अंक हैं। कितने अंक हैं? कुल सात अंक हैं। यदि आपसे पूछ दिया जाता है कुल कितने अंक हैं, सात अंक हैं। और तीसरे अंक में कुल अड़तालीस श्लोक दिए हुए हैं। इसके बाद बढ़ते हैं ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन पर। बृहद कथा के लेखक कौन है? अंबिका दत्त व्यास, प्रसेनजीत, गुणाढ्य या फिर अगस्त्य मुनि। तो दोस्तों इसका आपका सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। इसके जो लेखक हैं वो गुणाढ्य हैं, इन्होंने ही लिखी है बृहद कथा। इसके बाद बढ़ते हैं थर्टीन नंबर क्वेश्चन पर। सहसा विदधीत न क्रियाम अविवेकः किस कवि का प्रिय श्लोक है? माघ, मरथरी, भारव या फिर कालिदास। तो दोस्तों थर्टीन नंबर क्वेश्चन का आपका सी ऑप्शन सही हो जाएगा। ये श्लोक भारवि कब का है, किसका है? भारवि का है। कभी भी अचानक से कोई बिना बिना विवेक का यूज किए किसी कार्य को नहीं करना चाहिए, ये हमेशा गलत ही होता है। ये इसका अर्थ बताया गया थर्टीन नंबर क्वेश्चन का। अब बढ़ते हैं फोर्टीन नंबर क्वेश्चन पर। क्या निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही नहीं है? तो दोस्तों ये रचनाएं दी हुई, ये इनके लेखक रचयिता दिए हुए हैं, ये आपको बताना है कि कौन सी सही नहीं है। मृच्छकटिकम, के शूद्रक, वेणी संहार के भट्ट नारायण, सी है मुद्रा राक्षस विशाखदत्त या फिर राजतरंगिणी क्षेमेंद्र। तो दोस्तों इसका आपका कौन सा ऑप्शन गलत है ये बताना है, कौन सा युग्म सही नहीं है। तो दोस्तों इसका आपका डी नंबर ऑप्शन जो दिया हुआ है ये ऑप्शन गलत है, यही वाला ऑप्शन आप लगा देंगे कि सही नहीं है। और जो राजतरंगिणी के लेखक हैं ये क्षेमेंद्र नहीं है, कल्हण हैं। कौन है? कल्हण हैं। ये क्वेश्चन बनता है आपका, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि राजतरंगिणी किसके द्वारा लिखी गई है, तो ये कल्हण के द्वारा लिखी गई है। अब बढ़ते हैं फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन पर, किरातार्जुनीयम में किरात शब्द किसका बोधक है? कोलमील का, किरीटधारी का, शंकर का या फिर कार्तिकेय का? तो तो दोस्तों किरात जो शब्द है ये शंकर का है। और ऊपर मैंने भी आपको बताया था किरातार्जुनीयम किरात और अर्जुन के युद्ध को वर्णित करती हुई घटना, और किरात जो है ये शंकर जी का एक रूप है, तो ये किसका बोधक है? शंकर जी का बोधक है। इसका आपका सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। अब सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन है, किरातार्जुनीयम में प्रत्येक सर्ग के अंतिम पाद का पद है लक्ष्मी, विभु, शिव या श्री। तो दोस्तों इसका आपका ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, लक्ष्मी प्रत्येक सर्ग के अंतिम पाद का पद है। और जल्दी आपको संस्कृत साहित्य का पाठ मिल जाएगा, अगर आपको चाहिए तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। ये सभी यूपी टेट के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट हैं। इसके अलावा दोस्तों मैं अन्य पार्ट आपके ला चुका हूँ, यूपी टेट का 2011 का पूरा पेपर सॉल्व करवा चुका हूँ। आगे आपको जल्दी लाइव क्लास में 2017 का पूरा पेपर सॉल्व करवाया जाएगा। मंडे से आप लोगों की लाइव क्लास यानी कि कल से सुबह आपकी लाइव क्लास चलेगी। मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा किस कि किस टाइम लाइव क्लास आप लोगों की चलेगी। इसके अलावा बाल विकास के मैं हंड्रेड क्वेश्चन का पार्ट ला चुका हूँ, सभी के लिंक डिस्क्रिप्शन में दिए हुए हैं, वहाँ से आप लोग देख सकते हैं। इसके बाद आज का अंतिम सेवनटीन नंबर क्वेश्चन है, कविसुः कालिदासा श्रेष्ठा में प्रयुक्त विभक्ति है, यानी कि कवियों में कालिदास श्रेष्ठ हैं। इसमें आपको विभक्ति बतानी, चतुर्थी, पंचमी, सप्तमी या फिर प्रथमा। तो दोस्तों इसमें कहा गया कवियों में कालिदास श्रेष्ठ हैं, एक तो बहुवचन की बात हो रही है और दूसरी में की बात हो रही है। इसका आपका सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, सप्तमी विभक्ति है। कौन सी विभक्ति है इसमें? सप्तमी विभक्ति प्रयुक्त हुई है और कवियों में कालिदास श्रेष्ठ हैं। तो सत्रहवें क्वेश्चन का आपका सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा, मिला लीजिए। ये आपके सत्रह क्वेश्चन कंप्लीट हो गए। अब आपको बताना है इसमें कितने क्वेश्चन आपके सही हुए हैं, और ऊपर जो दो क्वेश्चन मैंने पूछे उनके आंसर भी कमेंट बॉक्स में जरूर दें अधिक से अधिक संख्या में। तो दोस्तों आज के इस पार्ट में इतना ही। अब आपके 67 क्वेश्चन कंप्लीट हो गए, आगे के दो पार्ट में ये पूरा आपके 100 क्वेश्चन कंप्लीट हो जाएंगे। तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करना ना भूलें, इसे अपने सभी दोस्तों के साथ अधिक से अधिक ग्रुप्स में शेयर कर दें और कमेंट बॉक्स में अपने आंसर देना ना भूलें। थैंक यू दोस्तों।